Good morning students. Today we are going to learn about how to convert into Roman numerals. आज हम सीखेंगे कि हम किसी नॉर्मल नंबर को रोमन Numerals में कैसे कन्वर्ट करें। Suppose I have one number 108। मैंने एक नंबर लिखा 108। अब मुझे ये नंबर रोमन Numerals यानी रोमन नंबर्स में कन्वर्ट करना है। सो, अब मैं इसे कैसे लिखूंगी? So as you all know कि 108 के लिए कोई अलग से सिंबल नहीं होता है। सो, इस सिचुएशन में फर्स्ट स्टेप होता है कि हम उस नंबर को ब्रेक कर दें। ओके, और इसके लिए एक सिंपल मेथड है कि हम इसे एक्सपेंडेड फॉर्म में कन्वर्ट करें। लुक एट here, जब हम इसे ब्रेक करते हैं, जब आप इसका एक्सपेंडेड फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे तो ये 100 प्लस 8 आएगा। ओके, इसे हम एक्सपेंडेड फॉर्म कहते हैं और ये हम ये भी कह सकते हैं कि हमने 108 को ब्रेक कर दिया। Okay, and now we know कि 100 के लिए हमें क्या सिंबल दिया गया है। यस, हमें 100 के लिए सिंबल है रोमन में सी, और 8 के लिए क्या है, हमें यहाँ पर 8 को भी ब्रेक करना है क्योंकि 8 के लिए कोई सिंबल नहीं है और आपको 1 से लेकर 10 नंबर्स रोमन में लिखने आते हैं। फिर भी मैं आपकी जानकारी के लिए, इंफॉर्मेशन के लिए इसे ब्रेक करके बताती हूँ। हमें पता है कि 5 के लिए सिंबल है और 5 के लिए सिंबल है वी। ओके, अब हम 8 को ब्रेक करेंगे तो हमने 5 लिखा और प्लस 3 लिखा। ओके, और 3 को हम रिप्रेजेंट 3 आई से करते हैं। अब इन दोनों को जब हम मिला देंगे तो आएगा ये वी आई आई। ये हुआ हमारा नंबर 8। ओके, अब हमें इस नंबर को 108 को लिखना है तो हम लिखेंगे सी और ये V I I, C V I I I. Okay, ये मैं ऊपर नीचे लाइन डाल दे रही हूँ, आपकी मर्ज़ी है आप डालिए, अदरवाइज़ आप सिंपल ऐसे ही लिख दीजिए। ओके, Okay students, now you can see there is one number which I have written, 579. We have number 579 and we have to convert this number into Roman numerals. हमें इस नंबर को रोमन न्यूमरल्स में कन्वर्ट करना है। एंड हमने सीखा था ना कि इस नंबर को हम क्या बोलते हैं, Hindu Arabic numerals. So first step you know, हमें नंबर को ब्रेक करना है और ब्रेक करने के लिए इसे एक्सपेंडेड फॉर्म में कन्वर्ट करना है। सो, आपको एक्सपेंडेड फॉर्म आती है, ये हमने एक्सपेंडेड फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया या इसे ब्रेक कर दिया। ओके, ब्रेक करते वक्त बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है, किसी की भी प्लेसेस चेंज नहीं होने चाहिए। जैसे ये वंस पे है, ये टेंस पे है, ये हंड्रेड पे है, तो प्लेस सेम हो। नाइन का प्लेस वंस है तो यहाँ देखिए नाइन वंस पे है। सेवन का प्लेस टेंस है तो यहाँ वंस टेंस पे है सेवन। फाइव का हंड्रेड है तो देखिए यहाँ वंस टेंस हंड्रेड पे फाइव है। ओके, अब हम इन सिम, इन ब्रेक किए हुए नंबर्स के सिंबल्स में इन्हें शो करेंगे। सो 500 के लिए हमें पता है, 500 के लिए हमें सिंबल दिया गया है डी। ओके, 70 के लिए कोई सिंबल नहीं है बट 50 के लिए है। सो हमें 70 को ब्रेक करना है। 50 प्लस, अब तो 20 आना चाहिए बट 20 के लिए भी नहीं है, 10 प्लस 10 करेंगे। सिंबल जिन नंबर्स के हैं उन्हीं नंबर्स में हमें कोशिश करनी है, ट्राई करना है कि हम उन्हीं नंबर्स में इन्हें ब्रेक करें। अब 50 के लिए सिंबल हमें पता है एल है और 10 के लिए एक्स है, इस 10 के लिए एक्स है। अब यहाँ देखिए हम 9 के लिए सिंबल बनाएंगे। हमें पता है कि 10 माइनस वन नाइन होता है और 10 के लिए ये सिंबल है, 1 के लिए ये। तो अब जब वैल्यू माइनस हो रही होती है तो वो पहले लगती है, तो ये हमारा 9 का सिंबल है। अब हम इन सिंबल्स को साथ में लिखेंगे, देखिए इस तरीके से D L X X I X. Okay, this is our answer. इसका आंसर हो गया। Understood everyone? So easy to do. Okay, goodbye.